बहुत बार ऐसा देखने को मिलता है, जो ज्यादा भगवान का पूजा पाठ करता है, वही सबसे ज्यादा दुखी होता है, जबकि कोई नास्तिक आदमी जो भगवान को नहीं मानता, कभी पूजा पाठ नहीं करता, कभी संतों का सम्मान नहीं करता, वह सबसे ज्यादा वीडियो में हम आप लोगों को इसके पीछे के कारण के बारे में बताने वाले हैं। भगवान श्रीकृष्ण ने स्वयम इसका उत्तर दिया है। आखिर ज्यादा पूजापाट करने वाले लोग दुखी और परिशान क्यों रहते हैं। इसका उत्तर भगवान श्री कृष्ण ने श्रीमत भागवत गीता के माध्यम से बड़ी स्पष्टता के साथ बताया है। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं नमस्कार दोस्तों। पर आप सभी का स्वागत है। अगर आप भी भगवान श्री कृष्ण के भक्त हैं तो कमेंट में जय श्री कृष्णा जरूर लिखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की प्रस्तुती। दोस्तों बात द्वापर युक्की है। जब भगवान श्री कृष्ण और अर्जुन के बीच समवादध हो रहा था, तब अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण से पूछा, आकी माधव जो लोग ज्यादा पूजा पाठ करते हैं, वह ज्यादा तर दुख और परेशान रहते हैं। इसके पीछे क्या कारण है। जबकि जो लोग भगवान का नाम भी नहीं लेते, भगवान का स्मरण बिल्कुल भी नहीं करते और हमेशा गलत कार्य में लिप्त रहते हैं। उन लोगों को मैं सुखी देखता हूँ, इसके पीछे का रहस्य मुझे समझाने का प्रयास तब भगवान श्री कृष्ण ने एक छोटी सी कहानी के माध्यम से अर्जुन को इसका उत्तर दिया। आईए जानते हैं उस छोटी सी कहानी के बारे में। एक गुरु के दो शिश्य थे, दोनों ही पड़े लिखे विद्वान थे। दोनों में फर्क सिर्फ इतना था कि ए दूसरा शिश्य इन सब चीजों से दूर था। वह शराब पान भी करता था, वेश्याओं के साथ नमन करता था। सारी बुरी आदतें दूसरे शिश्य में थी। एक दिन क्या हुआ? एक शिश्य शराब पीकर अनाब शनाब बोलते हुए रास्ते में पैदल चलते हुए अ दूसरा जीवन सफल हो गया, इन पैसों से अपने जीवन की आवश्यक्ताओं की पूर्ती करूंगा। वहीं दूसरा मित्र मंदिर से भजन करते हुए अपने घर को जा रहा था, अचानक उसकी पैर में एक बढधी कांटे चुप जाती है, रक्त निकलने लगता है, ठीक उ मुझे देखो मैं कभी मंदिर नहीं गया, और ना ही मैंने कोई भी काम अच्छा किया, मेरे घर में भगवान का मंदिर भी नहीं है, मैंने कभी अपने घर में सत्यनारायन का कत्था नहीं कराया, भगवान के सामने कभी माथा नहीं ठेका, फिर भी मैं कितना संपन्न हूँ, अमीर हूँ मेरे पास पैसों की कोई कमी नहीं है सबसे ज्यादा सुखी जीवन मैं ही जी रहा हूँ अच्छे शिष्य को उसकी बात चुभने लगी उसने मन ही मन विचार किया हाँ, यह तो सच बोल रहा है मैं कितना पूजा करता हूँ और वह कुछ नहीं करता फिर भी कितना सुखी है, इतना सोचते हुए वह अपने गुरू के पास चला जाता है और यही प्रश्न गुरू से करता है गुरू जी मुस्कुराते हुए बोले भगवान जो करते हैं, अच्छे के लिए ही करते हैं जिसकी जैसी योग्यता होती है, उसको उसी के अनुसार फल देते हैं अब तुम्हारे प्रश्नों का उत्तर तुम जानते हो भगवान ने तुम्हारे पैर में ही क्यों छूँ भाई काटे और उसको पैसों से भरी हुई बैग क्यों मिली सुनो, तुमने पिछले जन्म में बहुत पाप किया था इसलिए तुम्हारी आज मौत होने वाली थी तुम बच गए क्योंकि तुम मंदिर गए थे तुमने भगवान की पूजा की थी यही एक कारण है कि तुम्हारी मौत ना होकर सिर्फ एक ही कारण चुभा अब तुम्हारे मित्र की बात करते हैं पूर्व जन्म में वह एक संत महापुरुष था इसलिए उसकी आठ किस्मत बदलने वाली थी करोध्धों की संपत्ती का मालिक बनने वाला था मगर इस जन्म में उसने कोई भी अच्छा काम नहीं किया इसलिए पूर्व जन्म के फल के अनुसार उसको थोड़े पैसे ही मिले जबकि वो अर्बों की संपत्ती का मालिक बनने वाला था भगवान को दोश देना छोड़ा दो अपने वर्तमान के समय का सदुपयोग करो भविश्य अपने आप सुधर जाएगा इस प्रकार उसकी आँखें खुल गई और वह फिर से अपने पूजा पाठ में लग गया जब हम प्रार्थना करते हैं तो ईश्वर हमारे कहने से ज्यादा सुनता है जितना हम पूछते हैं उससे ज्यादा जवाब देता है जितना हम कलपना करते हैं उससे ज्यादा अपने समय में और अपने तरीके से देता है समय का चक्र बहुत तेज चलता है